हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें मैं आपको हाईएस्ट पावर के जो HCF और LCM के कॉन्सेप्ट होते हैं वो बताने वाला हूँ। ठीक है, ज़्यादातर बच्चों को हाईएस्ट पावर के LCM HCF निकालने नहीं आते हैं, इसलिए इस क्लास में मैं आपको पहले बिल्कुल बेसिक बताऊंगा, ठीक, कि ची-, कि कॉन्सेप्ट कहाँ से जनरेट होता है, है ना। उसके बाद फिर मैं आपको उसको अप्लाई करना बताऊंगा, फिर हम कुछ एग्जाम्पल देखेंगे ताकि हमको वो मेमोरी में बिल्कुल पूरी तरह से फिट हो जाए। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की हमारी क्लास क्या है। तो देखिए स्टूडेंट, आपके सामने बिल्कुल बेसिक से सिखाने वाला हूँ मैं आज। ठीक, हम वहाँ तक भी पहुँचेंगे जहाँ हमको क्वेश्चन सॉल्व करना है, पर आज मैं पहले आपको बेसिक सिखाऊंगा। ठीक, तो बेसिक क्या है, सबसे पहले आप देख रहे हो यहाँ लिखा है x की पावर n प्लस y की पावर n। ये कोई आपके सामने क्या लिखा हुआ है, गुणनखंड लिखा हुआ है। ठीक है, तो मैं बोलूँगा कि एक ये मेरे पास एक ऐसा क्या है, एक गुणनखंड है, फैक्टर है। ठीक है, तो मैं क्या कह सकता हूँ, इसके कॉमन फैक्टर, ठीक है, इसके क्या कॉमन फैक्टर कितने होते हैं, इसके लिए मुझे दो केस लेने पड़ेंगे, दो तरह के केस। कैसे दो तरह के केस? अगर मैं n की वैल्यू क्या ले लूँ, विषम, क्या ले लूँ, ऑड। ठीक है, अगर n की वैल्यू आप विषम ले लोगे, ऑड ले लोगे, तो ये जो, अ, फैक्टर है ये कैसा बनेगा, मान लो मैं वन ले लूँ तो ये बनेगा x प्लस वाई, है ना, मतलब x की पावर वन, y की पावर वन। ठीक है, अगर यहाँ मैं तीन ले लूँ, x cube plus y cube, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर ले लूँ x की पावर फाइव प्लस वाई की पावर फाइव, ऐसा ले लूँ, तो इन तीनों में अगर मैं देखूँ तो इनके कॉमन फैक्टर कौन सा बनेगा, हमेशा ये बनेगा x प्लस वाई। क्यों बनेगा? क्योंकि देखो पहला तो है x प्लस वाई, ये a cube plus b cube का फॉर्मूला है, है ना, तो क्या होता है a प्लस बी और फिर क्या होता है a square plus b square और प्लस एक्स वाई, मतलब ए बी, है ना, तो ये हो जाएगा x y plus y square. तो यहाँ भी क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वाई आ जाएगा। फिर एक्स पावर फाइव प्लस वाई की पावर फाइव, इसको भी आप सॉल्व करोगे, है ना, ये भी सेम उसी तरह से जनरेट होगा, तो इसमें भी एक एक्स प्लस वाई का कॉमन फैक्टर आपको देखने मिल जाएगा। ठीक है, मतलब अगर x की पावर n प्लस वाई की पावर n इस फॉर्मेट में अगर आपको कोई नंबर दिया हो और n की वैल्यू कैसी हो, विषम हो, ऑड हो, ठीक है, कैसी हो, ऑड, तो उस केस में हमारे पास एक कॉमन फैक्टर क्या आता है, ये आता है x प्लस वाई। ठीक है, इसको हमेशा याद रखना। ठीक है, अब इसके भी सवाल मैं अभी आगे आपको सॉल्व कराऊंगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा ये। क्लियर? चलिए, अब n बराबर मान लो सम दिया हो, इवन नंबर दिया हो।
अगर n बराबर क्या दिया हो, इवन नंबर, तो यहाँ पर हम देखते हैं अगर मैं इवन रख दूँ मतलब x square plus y square ये रख दूँ, ठीक, फिर क्या रख दूँ x power four plus y की पावर फोर, फिर क्या रख दूँ x power six plus y की पावर सिक्स। अगर आप इवन नंबर रख रहे हो तो आपको कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं मिलेगा, ठीक है, मतलब आप डायरेक्ट नहीं बता सकते, मतलब आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट नहीं बता सकते कि इसमें कॉमन फैक्टर क्या होगा, ठीक, क्योंकि x square plus y square कोई फॉर्मूला ही नहीं होता, x power four plus y की पावर फोर ये भी कोई फॉर्मूला नहीं है, x power six plus y की पावर सिक्स फॉर्मूला बन सकता है, आप बनाओगे तो बन जाएगा, लेकिन इन तीनों में कोई कॉमन फैक्टर आपको दिखाई नहीं देगा, ठीक है, मतलब कुछ कॉमन नज़र नहीं आएगा जैसा कि आपको इस केस में नज़र आता है। सो n बराबर अगर इवन दिया हो, सम संख्या दिया हो, तो हम डायरेक्ट नहीं कह सकते कि हमारा जो है कॉमन फैक्टर क्या बनेगा, ठीक है। वो क्या करता है, वो मतलब उस केस में हम क्या कर सकते हैं, वो हमें सवाल पे डिपेंड करता है, मतलब क्वेश्चन कैसा दिया होगा ये डिपेंड करता है, उसके हिसाब से ही हम आंसर निकाल सकते हैं। मतलब x और y की वैल्यू पे डिपेंड करता है कि अगर वो सॉल्व हो सकती है, है ना, छोटा नंबर है और अगर आसान वैल्यू दी है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, तो हम बता सकते हैं कि कॉमन फैक्टर क्या आएगा और आएगा भी कि नहीं आएगा, ठीक है, वो सवाल पे डिपेंड करता है, ठीक है। मतलब ये जो है डायरेक्ट इसका कोई आंसर नहीं होता है, ये हम कंडीशन पे देख करके बता सकते हैं, सवाल को देख करके बता सकते हैं कि क्या केस उसमें बनेगा, पर डायरेक्ट कॉमन फैक्टर इसका ज्ञात नहीं किया जा सकता, कैन नॉट डिटरमाइन, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। चलिए अब हम आते हैं आगे, ठीक। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो मुझे दिया है x to the power n plus y to the power n, मान लो इस तरह का ये जो सवाल दिया है, तो यहाँ पर मैं एक वेरिएबल, यहाँ दो वेरिएबल हैं x और y, तो एक वेरिएबल मतलब y to the power n को मैं क्या कर देता हूँ, वन कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं क्या कर लेता हूँ, वन। तो ये कैसा फॉर्मेट बन जाएगा, x to the power n plus one, इसका ये फॉर्मेट बन जाएगा, ठीक है। और इसी पर सवाल हमारे आते हैं, इसी कॉन्सेप्ट पर हमारे पूरे सवाल आधारित हैं, ठीक है। आपने इसी तरह के सवाल देखे होंगे, x की जगह क्या दे देगा, कोई भी नंबर दे देगा, three to the power fifteen plus one, इस तरह का कोई नंबर होगा, और एक वैल्यू और दे देगा three to the power twenty plus one, इस तरह के नंबर दिए होंगे और उसमें पूछा जाएगा एच सी एफ और एल सी एम। ये कहाँ से आता है, ये इस कॉन्सेप्ट से आता है, x to the power n plus y to the power n, जहाँ पर हमने एक वेरिएबल को पावर वन ले लिया, पूरे की वैल्यू वन ले ली हमने, क्योंकि वन की पावर एन करोगे तो भी वन ही आ जाएगा, ठीक। तो ये वन ले लिया हमने, तो ये बन गया format x to the power n plus one, ठीक है। तो इसी से सारे सवाल जनरेट होते हैं और यहीं पर हमको क्या निकालना है, एच सी एफ और निकालना है और एल सी एम निकालना है।
ठीक है स्टूडेंट, आगे समझ में? अच्छा, आपको लग रहा होगा कि आपने तो ये सिर्फ प्लस वाला बताया है, माइनस वाला भी तो होता होगा। तो पहले मैं आपको पूरे प्लस वाले कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, ठीक है। पहले मैं पूरे प्लस वाले कॉन्सेप्ट सिखा दूं, उसके एग्जाम्पल बता देता हूं, फिर हम आएंगे x to the power n minus y to the power n, इसके कॉन्सेप्ट देखेंगे, पूरा बेसिक से लेके सवाल तक, ठीक है। तो ये प्लस वाला समझ में आ गया क्या क्या हो सकता है इसमें, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। अब मैंने क्या किया, अब मैंने ये वाला वेरिएबल वन ले लिया, ठीक। तो n ना लेकर के मैं ए बी के फॉर्मेट में ले लेता हूँ। अगर हमारे पास कोई नंबर दिया है x to the power a plus one व x to the power b plus one, इस टाइप के हमें दो नंबर दिए हुए, ठीक। और हमें पूछ रहा है कि इनका LCM बताओ और HCF बताओ कितना आएगा, ठीक। LCM और HCF, महत्तम समपवर्त और लघुत्तम समपवर्त, ये दोनों हमें क्या करना है, इसका फाइंड करना है, ठीक है। अभी देख रहे हो आप दोनों प्लस के केस में, ठीक। अभी मैं सिर्फ प्लस वाले कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, ठीक, माइनस वाले अलग से बताऊंगा। अभी सिर्फ आप देखो प्लस वाले कॉन्सेप्ट, यहाँ पर ऐसे दो नंबर दिए हैं और HCF LCM पूछ रहे हैं, ठीक है। तो इसका HCF क्या होता है स्टूडेंट, देखो डायरेक्ट इसका HCF आप बता सकते हो कैसे। ये होता है ब्रैकेट के अंदर x की power HCF of a comma b फिर प्लस वन, ये हमारा क्या होता है HCF। LCM क्या होता है, x to the power LCM of a comma b plus one, ये हमारा LCM होता है, ठीक। पर यहाँ पर कंडीशन होती है, ठीक है, कुछ क्या हो सकती है, शर्त होती है यहाँ पर, क्योंकि आप ये डायरेक्ट आंसर नहीं लिख सकते, आपको कुछ कंडीशंस को फॉलो करना पड़ेगा। क्या कंडीशन है, क्या लिखा हुआ देखो यहाँ, HCF of a comma b, मतलब किसकी बात कर रहा है, ये इसकी बात कर रहा है, HCF of A B। ये जो आप वैल्यू निकालोगे ना, आप HCF of A B, इसकी जो आप वैल्यू निकालोगे, या LCM of A B, इसकी जो आप वैल्यू निकालोगे, इसकी बात कर रहा है, ये आपको देख के चलना पड़ेगा। अब क्या देखना है उसमें, देखो HCF of A B, A B व LCM of A B सदैव क्या होना चाहिए, ए कॉमा बी के ऑड मल्टीपल होना चाहिए। कैसे मल्टीपल होना चाहिए, ऑड मल्टीपल, नहीं तो LCM और HCF नहीं निकाला जा सकता, ठीक है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको कैसे समझ में आएगा, ये मैं जब एग्जाम्पल बताऊंगा आपको तब समझ में आएगा, ठीक। फिर भी कोशिश करता हूं मैं, LCM और HCF जो आप निकाल रहे हो, ये जो वैल्यू निकाल रहे हो, ये कैसा मल्टीपल होना चाहिए, ये ऑड मल्टीपल होना चाहिए। और किसका ऑड मल्टीपल होना चाहिए, ये ए बी जो दिया है ना नंबर, ए और बी, इसका ऑड मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। अगर इवन मल्टीपल है तो आपका आंसर क्या होगा, नहीं आएगा, डायरेक्ट आप नहीं बता सकते फिर कि क्या होगा आंसर। जैसे इनको देख के डायरेक्ट बता रहे हो वैसा आप नहीं बता सकते, ठीक है, आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा।
पर अगर ऑड मल्टीपल है तो ये आप फिर डायरेक्ट ये कॉन्सेप्ट लगा सकते हो, ठीक है। आगे समझ में। अब देखो, अब एग्जाम्पल से समझाता हूँ तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। कैसे, देखो यहाँ लिखा है तीन की पावर पैंतीस प्लस वन व तीन की पावर पैंतालीस प्लस वन, हमें बताना है इसका एच सी एफ और एल सी एम कितना होगा, ठीक। अब कैसे बताओगे, देखो ये लिखा हुआ है यहाँ, है ना। तो सबसे पहले आप क्या निकाल लो, यहाँ से अगर आप एच सी एफ निकालोगे इसका एच सी एफ, तो क्या आना चाहिए, तीन की घात क्या आना चाहिए, एच सी एफ ऑफ कौन कौन सा, पैंतीस कॉमा पैंतालीस, क्या आना चाहिए, और प्लस वन, ये हमारा एच सी एफ होगा। और एल सी एम क्या होगा हमारे पास, तीन की घात एल सी एम ऑफ पैंतीस कॉमा पैंतालीस और प्लस वन, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा एच सी एफ और ये हो जाएगा एल सी एम। अब कैसे निकालोगे, पैंतीस और पैंतालीस, इसका एच सी एफ क्या होगा, देखो यहाँ लिख दे रहा हूँ, पाँच इंटू सात, पाँच सत्ते पैंतीस होता है और पाँच नाम पैंतालीस होता है, ठीक। तो पाँच दोनों में कॉमन है, देखो देख रहे हो आप, पाँच कॉमन है दोनों में, तो क्या आ जाएगा तीन की घात पाँच प्लस वन, क्योंकि इसका एच सी एफ क्या होगा, पाँच होगा, तो तीन की घात पाँच प्लस वन, यही हमारा क्या बन जाएगा, एच सी एफ बन जाएगा। क्लियर है, ये क्या बन जाएगा हमारा एच सी एफ बन जाएगा, ठीक। अब समझो यहाँ पर मैं क्या बोल रहा था, ये कंडीशन जो है क्या बोल रही है ये, देखो एच सी एफ ऑफ पैंतीस कॉमा पैंतालीस, इसका आंसर कितना आया है, इसका आंसर आया है पाँच। मतलब पाँच को आपको चेक करना है, ये पाँच जो है ये पैंतीस और पैंतालीस का कैसा मल्टीपल होना चाहिए, ऑड मल्टीपल, ना कि इवन, ठीक है। तो पाँच आया हमारा आंसर, एच सी एफ कितना आया यहाँ पर, पाँच आ रहा है ना। इसको चेक करना है कि पैंतीस का कौन सा मल्टीपल है, पाँच में कितने का मल्टीप्लाइड करोगे तो पैंतीस बनेगा, सात का मल्टीप्लाइड। पाँच में कितने का मल्टीप्लाइड करोगे तो नौ बनेगा, नौ का मल्टीप्लाइड। तो ये कैसा कैसा नंबर है, देखो ये ऑड नंबर है, ये भी कैसा नंबर है, ये भी ऑड नंबर है। तो ये यहाँ पर मैं आपको बता रहा था कि H C F of A B या L C M of A B अगर आप निकालोगे तो जो आंसर आएगा वो ऑड मल्टीपल होना चाहिए, किसका, जो यहाँ पर वैल्यूज दी हैं ए और बी का, ठीक है। अब समझ में आ गया, ये आया एच सी एफ, ये कैसा मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल है। नौ भी कैसा मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल है। तो ये क्या हो जाएंगे, इस तरह से ये दोनों कंडीशन ये सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब हम ये डायरेक्ट बोल सकते हैं इसका आंसर यही होगा, H C F of three to the power five plus one, ये इसका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पर भी आप देखो अगर आप पैंतीस और पैंतालीस का एलसीएम लोगे तो आपको क्या आएगा एलसीएम, मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ five into seven into nine, ये आपका क्या आएगा यहाँ पर एलसीएम आएगा। इसको आप मल्टीप्लाई कर लेना, नौ सात तिरसठ, पाँच आया, पाँच तिया पंद्रह, एक, तीन सौ पंद्रह, तो कितना जाएगा, तीन की घात एलसीएम आएगा तीन सौ पंद्रह प्लस वन। ठीक, अब ये सही है कि नहीं कैसे चेक करोगे आप, ये जो आया है नंबर तीन सौ पंद्रह, इसको आपको चेक करना पड़ेगा ये पैंतीस का और पैंतालीस का ऑड मल्टीपल है कि नहीं है। तो कैसे चेक करोगे, तीन सौ पंद्रह पैंतीस का कौन सा मल्टीपल है ये कैसे चेक करोगे, पैंतीस का आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड देना पड़ेगा, है ना। पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच छक्का तीस, पाँच तिया पंद्रह, सात नाम तिरसठ, मतलब पैंतीस में अगर आप नौ का मल्टीप्लाइड करोगे तब क्या बन रहा है, तीन सौ पंद्रह बन रहा है। मतलब ये सही है, ये कैसा मल्टीपल आ रहा है, ऑड मल्टीपल, इसका ए का। अब बी के लिए भी आप चेक कर लो, पैंतालीस में किसका मल्टीप्लाई करोगे तो तीन सौ पंद्रह बनेगा। अब इसका डिवाइड दे लेना, इसमें आप सात का मल्टीप्लाई करोगे तब क्या बनेगा, तीन सौ पंद्रह बनेगा। ठीक है, मतलब ये वाला मल्टीपल भी कैसा है, दोनों मल्टीपल कैसे हैं, ऑड मल्टीपल। मतलब ये जो आपने आंसर निकाला है ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। ठीक, इसलिए ये इन दोनों के आंसर क्या हो जाएंगे, एच सी एफ आएगा तीन की घात पाँच प्लस वन और एल सी एम आएगा तीन की घात तीन सौ पंद्रह प्लस वन। ठीक, क्योंकि ये इस कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। अब क्लियर हो गया। ठीक है, आगे समझ में। अब मैं ये वाला सवाल बताता हूँ, ये वाला। ठीक, तो मैं ये बाकी चीज़ें मिटा दे रहा हूँ। ठीक है, अब देखिए, अब मैं बता रहा हूँ ये क्वेश्चन तीन की घात बीस प्लस वन और तीन की घात पच्चीस प्लस वन, बहुत अच्छे से समझना, बेसिक पूरा यहीं छिपा हुआ है। ठीक है, अभी ऑड मल्टीपल था, अब मैं इसमें मल्टीपल देख के कि कौन सा मल्टीपल है फिर आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा। ठीक है, अब देखो इसके अकॉर्डिंग तो आप यहाँ पर लगा सकते हो कि इसका एच सी एफ आना चाहिए कितना, इसका एच सी एफ कितना आना चाहिए, तीन की घात एच सी एफ ऑफ क्या आना चाहिए, बीस और पच्चीस प्लस वन, ये आना चाहिए। ठीक है, तो बीस और पच्चीस का एच सी एफ आप भली भांति जानते हो क्या होता है, अब मैं वो नहीं बताऊंगा। ठीक है, क्या आएगा, तीन की घात पाँच प्लस वन, ठीक है, यही आएगा, है ना। अब एलसीएम लिखूं मान लो मैं, चलो एलसीएम यहाँ लिख दे रहा हूँ, तीन की घात एलसीएम ऑफ क्या लिखूं, बीस कॉमा पच्चीस और ये प्लस वन। ठीक है, ये कितना आना चाहिए, तीन की घात, यहाँ तीन की बाद पाँच प्लस वन, ये तो ठीक है, यहाँ आना चाहिए बीस और पच्चीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड, तो तीन की घात हंड्रेड प्लस वन, ये क्या आ जाएगा एलसीएम। ठीक है, और ये आ जाएगा एचसीएफ। क्लियर।
अब मैं आपसे बोलूं कि ये वाला आपका आंसर गलत है और ये वाला आंसर भी आपका गलत है। अब क्यों गलत है तो वो रीज़न भी बताऊंगा क्यों गलत है। देखो क्यों, क्योंकि आपने ये कंडीशन चेक नहीं करी। कैसा मल्टीपल होना चाहिए, ऑड मल्टीपल। चलो चेक कर लेते हैं। मतलब ये आंसर आया है पाँच, ठीक है, किसका, एच सी एफ वाले की बात करते पहले ना, तो एच सी एफ आया है पाँच, तीन की घात पाँच प्लस वन। अब आपको क्या चेक करना है कि पाँच जो है वो बीस और पच्चीस का कैसा मल्टीपल होना चाहिए, ऑड मल्टीपल। तो पाँच में अगर मैं चार का मल्टीप्लाइड करूंगा तो कैसा बनेगा, ये बीस बनेगा। अगर पाँच में मैं पाँच का मल्टीप्लाइड करूंगा तो क्या बनेगा, ये पच्चीस बनेगा। तो यहाँ पर देखो पाँच जो है पच्चीस में तो कैसा मल्टीपल बन रहा है, ऑड मल्टीपल, इसका बी का। लेकिन पच्चीस में ये ए का कैसा मल्टीपल बन रहा है, ये इवन मल्टीपल बन रहा है, ऑड नहीं बन रहा, क्या बन रहा है, इवन मल्टीपल, है ना, पाँच छः के बीस। पर कंडीशन क्या बोलती है कि दोनों ही क्या होना चाहिए, ऑड मल्टीपल होना चाहिए। इसीलिए मैंने बोला कि ये जो आंसर है आपका ये गलत है, ठीक है। ये आंसर क्या हो गया हमारा, गलत। हम डायरेक्ट नहीं बता सकते कि इसका एच सी एफ कितना आएगा, ठीक है। वैसे ही आप एलसीएम भी देख लो, अगर एलसीएम कितना दिया है हमारे पास, यहाँ आया है एलसीएम हंड्रेड, ठीक है। अब हंड्रेड जो है बीस का कैसा मल्टीपल है, बीस में अगर आप पाँच का मल्टीप्लाइड करोगे तो हंड्रेड बन जाएगा, मतलब ए के लिए तो ऑड मल्टीपल है, लेकिन पच्चीस में अगर आप चार का मल्टीप्लाइड करोगे तब क्या बनेगा, ये हंड्रेड बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बी के लिए कैसा मल्टीपल हो गया, ये ये हो गया इवन, और यहाँ तो हो गया ऑड। तो दोनों ही जब तक ऑड नहीं होंगे तब तक आप डायरेक्ट नहीं बता सकते कि एच सी एफ क्या आएगा और एलसीएम क्या आएगा, ठीक है। मतलब ये दोनों आंसर हमारे क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, ठीक। मतलब हम डायरेक्ट नहीं बता सकते, क्यों, क्योंकि यहाँ पर एक ऑड मल्टीपल है और एक इवन मल्टीपल, यहाँ भी एक इवन है और यहाँ पर भी एक ऑड है। ये दो आंसर हमारे क्या हो जाएंगे, हम कुछ कह नहीं सकते कि हमारा आंसर क्या आएगा, लेकिन ये हमारे आंसर नहीं आएंगे। अब क्लियर है? तो अब आपको लग रहा होगा जब ये आंसर नहीं है तो आंसर आएगा क्या, इनका क्या आंसर आना चाहिए। तो उसके लिए देखो मैं आपको बिल्कुल छोटी संख्या लेके बताता हूँ, ठीक है, कि ऐसा क्यों नहीं होता, ये डायरेक्ट आंसर क्यों नहीं आता। देखो एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, दो की पावर दो प्लस वन, मान लो मैं ये ले लेता हूँ, और दूसरा नंबर ले लेता हूँ दो की पावर चार प्लस वन। ठीक, ध्यान से समझना। यहाँ पर देखो दोनों, आप यहाँ पर अगर एच सी एफ लोगे तो यहाँ आएगा टू और फोर, है ना, इसका क्या लेना पड़ेगा एच सी एफ, और ये आ जाएगा प्लस वन। ये अगर आप एच सी एफ निकालोगे तो कितना आएगा इसका एच सी एफ कितना आना चाहिए फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, टू की पावर एच सी एफ आएगा इसका टू प्लस वन, मतलब कितना आना चाहिए, दो दूनी चार और एक पाँच, एच सी एफ आना चाहिए पाँच, ठीक है। चलो एलसीएम कैसे निकालोगे, सेम वही फॉर्मूला लगाएंगे, टू टू की पावर एलसीएम लोगे तो दो और चार का एलसीएम आ जाएगा चार प्लस वन।
ये आना चाहिए दो की पावर चार कितना होता है, दो की पावर चार होता है सोलह, है ना, तो सोलह और एक सत्रह, कितना हो जाएगा सिक्सटीन प्लस वन कितना आना चाहिए, तो एच सी एफ आना चाहिए पाँच और एल सी एम आना चाहिए सत्रह। ठीक है, नियम के अकॉर्डिंग यही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर टू क्या है, देखो यहाँ जो आप ले रहे हो ये जो टू आया है ये इनकी घातों का कैसा मल्टीपल है, टू इंटू वन करोगे तो टू तो आ जाएगा, लेकिन टू इंटू टू करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। मतलब यहाँ तो ऑड है लेकिन यहाँ इवन मल्टीपल है। वैसे ही अगर चार लिए हो आपने तो चार में आप दो को बनाओगे तो वो तो वैसे ही दिक्कत हो जाएगी ना, दो कैसे बनेगा उसका, लेकिन चार का बनाओगे तो वन करोगे मल्टीप्लाइड तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो कैसा मल्टीप्लाई हो गया ये, ये तो ऑड हो गया। ठीक, अभी आप ये समझो कि यहाँ पर इवन और ऑड दोनों तरह के मल्टीपल आ रहे हैं और आपने यही कंडीशन यहाँ लगा दी। पर अब देखते हैं हम नेचुरल तरीका क्या है, अगर हम इनको नंबर के फॉर्म में बना ले। देखो दो की घात दो प्लस वन कितना होता है, दो दूनी चार और एक पाँच, ठीक है, और दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दो की पावर चार प्लस वन कितना होना चाहिए, सोलह और एक सत्रह। ये एक एक्चुअली में पाँच और सत्रह, इसका क्या लिखा हुआ है, LCM AND HCF निकालना है। इन नंबरों को अगर मैं सॉल्व कर दूं तो ऐसे ही दिखेगा ना, दो की पावर दो चार प्लस वन और यहाँ सोलह प्लस वन सत्रह, मतलब पाँच और सत्रह का आपको क्या निकालना है, एच सी एफ और एल सी एम। अब आप कॉमन सेंस से सोच के बताओ एच सी एफ कितना आना चाहिए, पाँच और सत्रह का एच सी एफ कितना आना चाहिए, वन, और एल सी एम कितना आना चाहिए, दोनों कैसे हैं, प्राइम नंबर है, सत्रह पने पचासी। ठीक है, तो देखो एच सी एफ नियम के अकॉर्डिंग क्या आना चाहिए, जो एक्चुअली जो आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए वन, लेकिन आ कितना रहा है देखो यहाँ से पाँच, यहाँ कितना होना चाहिए सत्रह बने पचासी, लेकिन यहाँ से कितना आ रहा है सत्रह आ रहा है। अब आप समझ गए कि कैसे गलत हो रहा है ये। ठीक, एच सी एफ अगर आप ये फॉर्मूले से लगा दोगे, ऑड मल्टीपल की जगह इवन अगर लगा दोगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, गलत आने लगेगा, एच सी एफ का भी और एल सी एम का भी, जबकि नियम के अकॉर्डिंग आंसर ये आना चाहिए। ठीक है, अब समझ में आ गया, क्लियर हो गया पूरी तरह से। एक एग्जाम्पल और बता दूंगा मैं, अभी बताता हूँ। बाकी आपको ये बहुत अच्छे समझ में आ गया क्योंकि ये इवन मल्टीपल है और यहाँ पर ऑड मल्टीपल है। ठीक है, अब आप देख रहे हो कि न, मतलब जो ओरिजिनल आंसर है वो वन है और पचासी है, लेकिन इससे क्या आ रहा है पाँच और सत्रह, जो कि गलत है। इसलिए आपको हमेशा ऑड मल्टीपल वाली कंडीशन को फॉलो कराना पड़ेगा। ठीक है, इवन वाली में आप कुछ कह नहीं सकते हो कि यही आंसर आएगा। देखो स्टूडेंट, कई बार ये आंसर हो भी सकता है, ठीक है, जैसे यहाँ पर नहीं हुआ लेकिन कई बार हो भी सकता है, और मैक्सिमम टाइम जो होगा वो आंसर नहीं होगा। ठीक, तो मतलब ये कंडीशन hundred percent satisfy odd multiple के लिए है, ना कि इवन मल्टीपल। अब क्लियर हो गया, आगे समझ में। देखो एक एग्जांपल और बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल तीन की पावर दो प्लस वन ऐसा लिखा है।
और तीन की घात चार प्लस वन, ये लिखा है। ठीक है, तो इस नियम के अकॉर्डिंग अगर लगाओगे तो ये आना चाहिए एच सी एफ कितना आना चाहिए, तीन की पावर दो प्लस वन कितना हो जाना चाहिए, दस। ठीक है, और एलसीएम कितना आना चाहिए, तीन की घात चार प्लस वन कितना आना चाहिए इसमें, ये हो जाएगा इक्यासी और एक बयासी। तो यहाँ से एच सी एफ कितना आ रहा है, दस आ रहा है, और यहाँ से एलसीएम कितना आ रहा है, बयासी आ रहा है। ठीक है, किसके अकॉर्डिंग, इस नियम के अकॉर्डिंग। लेकिन जब आप इनका मल्टीपल देखोगे, यहाँ से ये दो है, तो ये तो यहाँ पर तो ऑड है, लेकिन यहाँ पर इवन मल्टीपल है, जैसे यहाँ केस बन रहा है, वैसे यहाँ पर भी एक इवन है और एक ऑड मल्टीपल है। ठीक है, तो आंसर कितना आ रहा है, दस और बयासी। लेकिन अगर आप इसको सॉल्व कर लो पहले, ये तीन त्रिका नौ और एक दस, ठीक है, और ये कितना चाहिए, ये आना चाहिए एट्टी टू। ठीक, अब आप एच सी एफ निकालोगे अगर इसका, तो देखो यहाँ पर दो गुणित पाँच लिख सकते हैं ना इसको, और इसको दो चौके आठ, दो एकम दो, तो एच सी एफ कितना आना चाहिए, टू। आ कितना रहा है यहाँ, दस आ रहा है, मतलब ये गलत है। फिर एलसीएम अगर निकालोगे तो कितना आएगा, देखो दो तो कॉमन है, है ना, दो गुणित पाँच गुणित इकतालीस, मतलब एलसीएम आना चाहिए चार सौ दस, और यहाँ से कितना आ रहा है, एट्टी टू, जो कि मैथमेटिकली यहाँ से अगर हम पूरा सॉल्व करें तो इसके अकॉर्डिंग क्या है, ये गलत है। क्लियर है, अब समझ में आ गया। तो यहाँ से जब ऑड मल्टीपल की कंडीशन हो तब तो आंसर सही आता है, लेकिन जब इवन मल्टीपल आता है तो ये कंडीशन फेल हो जाती है। ठीक है, वहाँ पर कैसे आंसर निकाला जा सकता है, इसके पहले वाली स्लाइड में मैंने बताया ना, डायरेक्ट आप नहीं बता सकते। कैसे बता सकते हैं, आपको पूरा नंबर क्या है सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, आपको पूरा नंबर सॉल्व करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इसका सही आंसर निकाल सकते हो। डायरेक्ट आप नहीं बता सकते, गलत आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। यहाँ तो छोटे नंबर हैं तो आपने सॉल्व कर लिया, यहाँ पर बड़े नंबर होने के कारण फिर ऑप्शन में दे दिया जाता है कैन नॉट डिटरमाइन। ठीक है, इसलिए आप चौथा वाला या डी वाला जो भी ऑप्शन आपको सी एन डी लिखा हो, कैन नॉट डिटरमाइन या नन ऑफ the above जो भी है, अगर वो दिया हो तो आप उसको टिक करेंगे। ठीक, निकाला तो जा सकता है, लेकिन आपको कैसे निकालना है वो समझ में आ गया, पूरा नंबर सॉल्व करना पड़ेगा आपको, तब जाके इसका आंसर आएगा। ठीक, और कंपटीशन एग्जाम में इतना टाइम रहता नहीं है, तो आपको ये वाला टिक करना है, कैन नॉट डिटरमाइन। ठीक है, अब आगे समझ में पूरी तरह से अच्छे से। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए और थोड़ा सा बेसिक और अच्छे से बता देता हूँ मैं। देखो यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, x to the power a plus one व x to the power b plus one, ये डायरेक्ट कंडीशन है ऑड मल्टीपल की। ठीक, ये कैसे आ रहा है अभी मैं बता भी चुका हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो ऑड है तो ये ए प्लस वन बनेगा और ये बनेगा ए क्यूब प्लस वन, तो इसको लिख सकते हैं a cube plus b cube, तो ए प्लस वन ये तो रहेगा, और दूसरा नंबर क्या है a cube plus b cube, इसका फॉर्मूला अगर आप बनाओगे तो ये ए प्लस वन आएगा और यहाँ आएगा a square plus a plus one.
तो देखो यहाँ पर ऑड मल्टीपल में एक कॉमन फैक्टर ये है और एक कॉमन फैक्टर ये है, इसका आंसर आप निकाल सकते हो ए प्लस वन। ठीक है, एलसीएम लोगे तो भी ये दोनों का मल्टीप्लाइड हो जाएगा, तो भी ए प्लस वन दोनों में कॉमन आ जाएगा। ठीक, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, A plus one common factor हमें हमेशा दिखेगा। ठीक है, कब, ऑड मल्टीपल केस में। लेकिन इवन मल्टीपल के केस में ये कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ए स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर लिख सकते हो आप इसको, और इसको लिख सकते हो आप ए की पावर फोर प्लस वन की पावर फोर, कोई कॉमन फैक्टर नहीं दिखेगा। ठीक है, कॉमन फैक्टर आपको बिल्कुल दिखाई नहीं देंगे, तो डायरेक्ट आप देख के नहीं बता सकते। बस आपको ये क्या हो, नंबर के फॉर्म में दिया हो या ऐसी कंडीशन दी हो जिससे ऊपर नीचे कुछ कैंसिल हो रहा हो, तो ये सवाल पे डिपेंड करता है कि इसका आंसर आप कैसे निकालोगे। ठीक, तो जनरली इसका डायरेक्ट कॉमन फैक्टर नहीं होता है। क्लियर हो गया। चलिए सवाल देखते हैं। ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, देखो बहुत अच्छे सवाल है, अब आसान भी है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको वो याद ही हो। देखो पाँच की घात तेईस प्लस वन और पाँच की घात इकतीस प्लस वन, एच सी एफ और एल सी एम। अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, एच सी एफ कितना आएगा, पाँच की घात H C F of twenty three comma thirty one और ये हो जाएगा प्लस वन। ठीक है, देखो दोनों प्राइम नंबर है, है ना, इनके तो कोई फैक्टर ही नहीं होते, तो एच सी एफ अगर निकालोगे तो आएगा कितना, वन प्लस वन कितना आ जाएगा, ये छः आ जाएगा। ठीक है, अब आप बोलोगे ऑड और इवन चेक कर लो, तो कर लेते हैं, ये है वन है। ठीक, तो तेईस का इंटू वन करोगे तो क्या आएगा, तेईस आएगा, और इकतीस में इंटू वन करोगे तो कितना आएगा, इकतीस आएगा। ठीक है, मतलब कैसा मल्टीपल है, देखो ऑड मल्टीपल है, वन ऑड होता है तो ऑड मल्टीपल, मतलब ये आंसर सही है। वैसे ही एलसीएम के लिए भी लगा सकते हो, पाँच, ये एलसीएम हो जाएगा तेईस कॉमा थर्टी वन और ये प्लस वन। अब इसका एलसीएम प्राइम फैक्टर है, प्राइम नंबर्स होते हैं तो उनका एलसीएम आप जानते हो क्या होता है, सीधे नंबर्स का मल्टीप्लाइड हो जाता है। ये हमारे क्या आ जाएंगे, ये हमारा एलसीएम आ जाएगा। इसको आप मल्टीप्लाई कर देना, बहुत आसान है, कैलकुलेशन बताना मेरा मकसद नहीं है, कॉन्सेप्ट सीखिए आप बहुत अच्छे से। ठीक है, पाँच की पावर तेईस प्लस वन, तेईस into thirty one plus one, ये हमारा क्या हो जाएगा एलसीएम। जो भी आएगा उसमें आप वन का मल्टीप्लाई तो कर सकते हो, तो वही हमारा क्या बन जाएगा, ऑड मल्टीपल। ठीक, क्लियर। अगला सवाल देखिए, सात की घात पंद्रह प्लस वन, सात की घात पैंतालीस प्लस वन। अब इसमें एच सी एफ में देखो डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, बार बार पूरा नहीं लिख रहा हूँ। सात की घात पंद्रह और पैंतालीस, इसका एच सी एफ कितना आएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस होता है, तो दोनों में पंद्रह है, दिया जाएगा पंद्रह, सात की घात पंद्रह प्लस वन, ये हमारा क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। ठीक है, कैसे लिखा, फॉर्मूले लगा लेना, बार बार मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ। इसको पंद्रह गुणे तीन लिख सकते हैं, तो पैंतालीस और पंद्रह का एच सी एफ कितना होता है, पंद्रह। अब देखो पंद्रह, इसका पंद्रह गुणे एक लिख सकते हो, इसको पंद्रह गुणे तीन लिख सकते हो, तो दोनों में कैसा मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल है। क्लियर हो गया। अब एलसीएम निकालने के दो तरीके हैं, या तो आप वही फॉर्मूला लगा दो जो मैंने बताया, तो पंद्रह और पैंतालीस का एलसीएम कितना आएगा, पैंतालीस, तो सात की घात पैंतालीस प्लस वन, ये क्या हो गया, इसका एलसीएम हो गया। एक तरीका और कौन सा है, आप जानते हो।
First number into second number बराबर H C F into L C M. ये फॉर्मूला होता है, आपने पढ़ के आए हो बहुत अच्छे से। फर्स्ट नंबर क्या दिया हुआ है, सात की घात पंद्रह प्लस वन। सेकेंड नंबर क्या दिया हुआ है, सात की घात पैंतालीस प्लस वन बराबर एच सी एफ कितना है, सात की घात पंद्रह प्लस वन एच सी एफ आया है। आपको एल सी एम फाइंड करना था, ये कैंसिल हो जाएगा तो एल सी एम कितना आ जाएगा, सात की घात पैंतालीस प्लस वन। तो इस फॉर्मूले से भी लगा सकते हो, जहाँ फॉर्मूला लग रहा हो फॉर्मूला लगा देना, और ना लग रहा हो तो आप ये कॉन्सेप्ट लगा देना, ठीक है। पंद्रह और पैंतालीस किस कैसे मल्टीपल हैं, ऑड मल्टीपल, क्लियर। चलिए अगला सवाल, तीन की घात चार प्लस वन, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बार बार वही वही सवाल है। एच सी एफ क्या आएगा इसका, तीन की घात चार और बारह का एच सी एफ लोगे तो कितना आएगा, ये आएगा तीन की घात चार प्लस वन, चार और बारह का है ना, एच सी एफ कितना आएगा, चार आएगा, तो ये आएगा तीन की घात चार प्लस वन, एच सी एफ आ गया। एल सी एम क्या आएगा, ये आएगा चार और बारह का एल सी एम, तो उनका आएगा बारह प्लस वन, तो ये आ जाएगा तीन की घात बारह प्लस वन। अब बारह और चार कैसे मल्टीपल हो गए, देखो चार गुणित एक, चार तिया बारह, कैसे मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल है, क्लियर है। ये सवाल तो लगता है मैंने अभी बता के आया हूँ, है ना। बीस, इसको लिख सकते हो चार की घात पाँच, चलो डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ। ये एच सी एफ अगर निकालते हैं तो ग्यारह की घात बीस और पच्चीस, इसका क्या एच सी एफ प्लस वन है ना, यही आना चाहिए। लेकिन यहाँ अगर आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच प्लस वन, ठीक। अब आप चेक करोगे तो पाँच कैसा मल्टीपल है, पाँच गुणे चार, और ये कैसा मल्टीपल है, पाँच गुणे पाँच, कैसा मल्टीपल हो गया, इवन मल्टीपल हो गया। तो ना तो इसका एच सी एफ आएगा, निकाल सकते हो, ना ही इसका एल सी एम। मतलब निकाल नहीं सकते का मतलब आप सॉल्व तो कर सकते हो, लेकिन इसका डायरेक्ट आप नहीं बता सकते कि यही आएगा। क्यों? क्योंकि इवन मल्टीपल आ गया। एच सी एफ आपने चेक कर लिया तो एल सी एम चेक करने की जरूरत ही नहीं है। ये कैसा मल्टीपल हो जाएगा, ये हो जाएगा ऑड मल्टीपल, ठीक है। ये कैसा मल्टीपल हो गया, ये ऑड मल्टीपल हो गया और ये हो गया इवन। तो आप यहाँ पर डायरेक्ट बता नहीं सकते हो। हाँ, आप ग्यारह की घात बीस का आंसर निकाल लो, फिर प्लस वन कर लो, फिर ग्यारह की घात पच्चीस प्लस पच्चीस निकाल लो, फिर प्लस वन कर दो, फिर देखो जो आपको नंबर मिल रहा है उसका एच सी एफ क्या होगा और फिर उसका एल सी एम क्या होगा। क्लियर है, आगे समझ में है? चलिए अगला सवाल। यहाँ देखिए ये थोड़े सवाल अलग टाइप के हैं, लेकिन बहुत आसान है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एच सी एफ डायरेक्ट हम पढ़ के आए हैं, क्या होना चाहिए, ये दो की पावर लिखा हुआ है, ये होना चाहिए एच सी एफ ऑफ, यहाँ जो लिखा हुआ है वो ही लिख दो, है ना। ये नंबर होना चाहिए सात की घात उन्नीस और सात की घात तेईस, इनका एच सी एफ आना चाहिए और प्लस में वन आना चाहिए।
ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे कितना आएगा, इन दोनों का एच सी एफ, देखो सात की घात उन्नीस और सात की घात तेईस दोनों ही सेम नंबर है, बस पावर का फर्क है। तो एच सी एफ क्या होता है, जो छोटा वाला नंबर होता है वही क्या होता है एच सी एफ, और एल सी एम क्या होता है, जो बड़ा वाला नंबर होता है वो एच एल सी एम होता है। तो यहाँ कितना आना चाहिए, एच सी एफ अगर लोगे तो ये आएगा सात की पावर उन्नीस प्लस में वन है, ठीक। क्या आ गया हमारे पास, एच सी एफ ही आ गया। अब ऑड और इवन कैसे चेक करोगे, सात की पावर उन्नीस, ये सात की पावर उन्नीस इसका कैसा मल्टीपल है, इंटू वन करेंगे तो मिलेगा ये, मतलब कैसा है, ऑड मल्टीपल। इसमें मल्टीपल मल्टीप्लाई करोगे तो इसमें क्या आएगा, सात की पावर अगर आप उन्नीस है तो सात की पावर क्या बनाना है, सात की पावर तेईस बनाना है ना। तो यहाँ पर अगर आप सात की पावर उन्नीस को सात की पावर तेईस बनाओगे, क्या आना चाहिए, कैसा मल्टीपल होना चाहिए, तेईस कब बनेगा, नौ चार तेरह, ठीक, नौ चार क्या हो जाएगा, तेरह, ठीक है। लेकिन आप जब इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा ये, forty nine into forty nine है ना, तो नौ नाम इक्यासी, एक तो आएगा ही। तो यहाँ पर भी कैसा मल्टीपल है, कैसा मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा हमारे पास, ऑड मल्टीपल हो जाएगा, तो भी आंसर हमारा क्या आएगा, यही आएगा, मतलब दोनों ऑड मल्टीपल के केस हैं तो आंसर हमारा सही है। दो की पावर सात की पावर उन्नीस प्लस वन, ये हमारा एच सी एफ हो गया। अब कॉमन सेंस की बात है, अगर ये एच सी एफ हो गया तो ये वाला नंबर क्या हो जाएगा हमारा, एल सी एम हो जाएगा। तो आप पूरा कॉन्सेप्ट भी लगा सकते हो या पूरा फॉर्मूला भी लगा सकते हो, तो भी आपका आंसर यही आएगा, ठीक है। आगे समझ में, सेम वही सवाल यहाँ लिखा हुआ है, देखो सेम वही है, ये लिखा हुआ है, ठीक। अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो तीन की घात अट्ठारह और तीन की घात चौवन, चौवन फिफ्टी फोर है ना, ये इसका हमें क्या लेना है, एच सी एफ, ठीक है। किसको निकालने के लिए, एच सी एफ निकालने के लिए, प्लस में वन रहेगा तो ऑब्वियस है ये आ जाएगा ग्यारह की घात तीन की घात अट्ठारह, अठारह तिया चौवन होता है, है ना, तो ये भी ऑड मल्टीपल बनेगा, ये जाएगा प्लस वन, ये क्या आ गया हमारे पास एच सी एफ, ठीक। और एल सी एम क्या आ जाएगा, अगर एच सी एफ ये आ चुका है तो एल सी एम ऑब्वियस सी बात है यही आएगा, क्लियर है। चलिए आगे समझ में, अगला सवाल, ये कहाँ पर SSC में पूछा गया सवाल है स्टूडेंट, SSC में पूछा गया क्वेश्चन, बहुत आसान है, इसमें बहुत भारी कॉन्सेप्ट नहीं लगना है, कोई कॉन्सेप्ट है। एच सी एफ अगर आप निकालोगे तो क्या आना चाहिए, तीन की घात, इसकी तीन की घात थ्री थ्री थ्री, ठीक है, कॉमा तीन की घात तीन सौ चौंतीस, इन दोनों का क्या लेना है, एच सी एफ, तो एच सी एफ आएगा और प्लस में वन।
ठीक है, तो इसका अगर आप निकालोगे आंसर तो क्या आएगा, जो कम पावर वाला है वो क्या हो जाएगा, एच सी एफ, दिया जाएगा तीन की घात तैंतीस। अब ये कैसा मल्टीपल है दोनों का देख लो, चेक भी कर सकते हो आप, इन दोनों का कैसा मल्टीपल होना चाहिए। मतलब ये जो आंसर आया है ये, ये तीन की घात थ्री थ्री थ्री, इसका पहले वाले का तो एक मल्टीप्लाई करोगे तो बन जाएगा, फिर दूसरे वाले में तीन की घात तीन तीन तीन, अगर इसमें आप तीन का मल्टीप्लाई करोगे है ना, तभी क्या बनेगा, पावर वन है तो तीन सौ चौंतीस बनेगा। तो पहला मल्टीपल है वन, दूसरा है तीन, तो ये भी ऑड है और ये भी ऑड है, है ना, मतलब ये कंडीशन सेटिस्फाई करता है, तो ये वाला जो आंसर है हमारा बिल्कुल सही है। ठीक, अगर ये एच सी एफ आ गया है तो दूसरा वाला नंबर क्या हो जाएगा, एल सी एम हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब अगला आगे देखते हैं। अब आ जाइए कौन सा, माइनस वाले में। अब हम माइनस वाला केस देखते हैं। ठीक, x की घात n माइनस y की घात n, यहाँ पर भी कॉमन फैक्टर्स कैसे बना सकते हैं, दो केस बनेंगे। अभी हम प्लस वाला देख के आए, अब माइनस वाला। कॉमन फैक्टर्स आप कैसे बनाओगे, इसके दो ही केस बनते हैं इसके भी। तो n बराबर क्या दिया हो, जब विषम दिया हो तो n बराबर विषम रख दो, x माइनस वाई दोनों विषम हो गए, क्यों, पावर वन वन। फिर ले लो x cube minus y cube, फिर ले लो x to the power five minus y to the power five. तो इस केस में हमेशा फैक्टर क्या होता है, कॉमन फैक्टर होता है x माइनस वाई। ठीक है, इवन में क्या बनेगा स्टूडेंट, जैसे ले लें x square minus y square, ठीक है, x to the power four minus y to the power four, फिर x to the power six minus y to the power six. इस केस में तीन तरह के मल्टीपल बनते हैं, तीन मल्टीपल। कैसे, x माइनस वाई एक फैक्टर ये बनता है, दूसरा बनता है x प्लस वाई, ये भी एक फैक्टर बन सकता है, और अगला बनता है x माइनस वाई, इन दोनों का मल्टीपल x माइनस वाई और x प्लस वाई। ठीक, तो इस केस में तीन फैक्टर्स बनते हैं। कितने फैक्टर्स, तीन factors, x minus y, x plus y, x minus y into x plus y, तीन तरह के फैक्टर्स बनते हैं। ठीक, और इस केस में x माइनस वाई बनेगा ही, मतलब यहाँ भी x माइनस वाई आ रहा है और यहाँ भी x माइनस वाई आ रहा है, मतलब हम एक कॉमन फैक्टर हर केस में बोल सकते हैं, क्या होगा, x माइनस वाई, ये ऑलवेज होगा, इसमें नो कंडीशन, ऑड और इवन देखने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें, ऑड और इवन देखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऑड में भी x माइनस वाई आता है और इवन में भी x माइनस वाई आता है। ठीक, तो माइनस वाले जो सवाल होते हैं वो बहुत आसान होते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें x माइनस वाई डायरेक्ट आपको मिल जाएगा, उसमें ऑड और इवन देखने की ज़रूरत होती नहीं है, इसलिए उसके सवाल जो होते हैं बिल्कुल डायरेक्ट आंसर आ जाते हैं। ठीक है, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है। क्लियर। अब मैं क्या करता हूँ, x to the power n minus y to the power n, y to the power n को मैं क्या कर देता हूँ, इसको वन कर देता हूँ, तो ये कैसा दिखेगा, x की घात एन माइनस वन। अब इस तरह के आपको सवाल दिखाई देंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं।
ये आ गया हमारा बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट कि हमें एग्जाम में कैसे सवाल आते हैं। एग्जाम में आते हैं x to the power a minus one और y to the power, uh, x to the power b minus one. इसका एच सी एफ क्या होता है, सेम वही x की घात H C F of a B minus one. L C M क्या होता है, x की घात L C M of A B minus one. यहाँ पर नो कंडीशन आती है, जैसे आपने वहां पर कंडीशन पढ़ी कि कैसा मल्टीपल होना चाहिए, ऑड, और कैसा मल्टीपल देखना है, इवन। यहाँ दोनों ही केस क्या हो जाते हैं, हट जाते हैं, इसलिए इसके सवाल बहुत आसान हो जाते हैं। यहाँ पर कोई कंडीशन ही नहीं होती, डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ सीधे, तो बहुत आसान है। चलिए देख लेते हैं कैसे होगा। तीन की घात बारह माइनस वन, तीन की घात पंद्रह माइनस वन। सबसे पहले माइनस देखना है तो ऑड और इवन का केस खत्म हो गया। अब क्या लगा दो, एच सी एफ लगा दो, मतलब तीन की घात एच सी एफ ऑफ क्या आ जाएगा, बारह कॉमा पंद्रह और माइनस वन, ठीक है। ये क्या हो जाएगा यहाँ पर, तीन की घात आप अगर इसको बनाओगे तो क्या आना चाहिए, बारह और पंद्रह का एच सी एफ कितना आता है, तीन आएगा, माइनस वन, ये हमारा एच सी एफ हो गया। इसको और सोल्व कर सकते हो, तीन की घात तीन कितना होता है, सत्ताईस, सत्ताईस माइनस एक क्या करोगे, छब्बीस हो जाएगा। एलसीएम निकालना है, तीन की घात एलसीएम ऑफ बारह कॉमा पंद्रह माइनस वन, तो ये हो जाएगा बारह और पंद्रह का एलसीएम होता है साठ माइनस वन, ये हमारा क्या हो जाएगा एलसीएम। अब ऑड और इवन चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि दोनों में ही ये क्या आता है, आंसर सेम आता है। ठीक, आगे समझ में। चलिए अब यहाँ पर वैसे, वैसे तो यहाँ पर तीन गुणित एक है ना, और साठ गुणित यहाँ पर आपको इसको बनाना है, मतलब ये पंद्रह और बारह, तो इसको देखने कोई मतलब ही नहीं है, तो हम क्यों सॉल्व करें इसको, सीधे ऑड और इवन आप हटा देना, सिर्फ माइनस देख लेना बस, तो इतने में आपका आंसर आ जाएगा। अब इसको भी आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो, मैं इसका डायरेक्ट आंसर लिख दे रहा हूँ, अब आप इसको सॉल्व कर लेना पूरा ऐसा लिख के। बीस और पच्चीस का एच सी एफ होता है पाँच, ये आ गया एच सी एफ, तीन की घात पाँच माइनस वन, और एल सी एम क्या होता है, तीन की घात पच्चीस और बीस का एलसीएम होता है हंड्रेड, तो तीन की घात हंड्रेड माइनस वन। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर वही बात फिर से आ गई, कॉन्सेप्ट क्या है, ए माइनस वन और ए क्यूब माइनस वन। जब आपको ऑड दिया हो तो एच सी एफ क्या होगा, ये हो जाएगा ए माइनस वन और यहाँ हो जाएगा ए क्यूब माइनस वन का क्यूब, ठीक है। तो इनका अगर एच सी एफ निकालोगे या एलसीएम निकालोगे तो दोनों में कॉमन फैक्टर क्या है, देखो ये a cube minus b cube है, मतलब ए माइनस वन और ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस ए और प्लस वन, तो कॉमन फैक्टर क्या आएगा, a minus one, a minus one. मतलब यहाँ पर पॉसिबिलिटी हर केस में है कि एच सी एफ भी निकल आएगा और एलसीएम भी निकल आएगा, ठीक।
अच्छा, और ऑड में तो पॉसिबिलिटी आ गई, इवन में कैसे आएगी, ए स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर का स्क्वायर माइनस यहाँ वन का स्क्वायर, ठीक है, क्यों इवन और ऑड दोनों बता रहा हूँ। ये बनेगा ए माइनस वन और ए प्लस वन, ठीक है, यहाँ करोगे तो ए स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर है ना, और ये हो गया ए स्क्वायर प्लस वन का। इसको भी सॉल्व कर सकते हो ए प्लस वन और ए माइनस वन, ठीक, मतलब यहाँ ए माइनस वन भी आ रहा है और ए प्लस वन भी आ रहा है। तो जो एच सी एफ मतलब सवाल पे डिपेंड करता है, जो आपको नंबर दिया हो उस हिसाब से आपका एच सी एफ आ जाएगा और उस हिसाब से आपका एल सी एम आ जाएगा। क्लियर है, ये फॉर्मूला आप याद रखना। तो दोनों के लिए ही ये सेटिस्फाई है, चाहे ऑड मल्टीपल हो चाहे इवन, दोनों के लिए आप यही फॉर्मूला लगाओगे, आपका आंसर बिल्कुल मैच करेगा हर बार, ठीक है, चाहे नंबर हो चाहे कोई वेरिएबल हो, किसी भी तरह का आपको क्वेश्चन दिया हो, दोनों में मैच करेगा, ठीक है। लेकिन प्लस वाले में मैच नहीं करता है, मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ, इसमें लेकिन मैच करेगा, ठीक है। चलिए सवाल देखते हैं। दो की घात चार प्लस वन, बहुत आसान सवाल है, इसमें तो कुछ चेक ही नहीं करना है। एच सी एफ कॉमन सी बात है, एच सी एफ चार और आठ का एच सी एफ क्या आना चाहिए, ये आना चाहिए चार, तो एच सी एफ आगे दो की घात चार माइनस वन। अब एल सी एम कैसे निकालोगे, वो फॉर्मूला जो मैंने बताया first number into second number बराबर H C F into L C M, ये भी लगा सकते हो। दो की घात चार माइनस वन और दो की घात आठ माइनस वन, एच सी एफ आ गया दो की घात चार माइनस वन। L C M find करना है, इससे ये कैंसिल हो गया, एल सी एम कितना आ गया, ठीक। अब यहाँ एच सी एफ और एल सी एम फाइंड करना है तो देखो एच सी एफ बराबर कितना आएगा, अठारह की घात उन्नीस और बीस, इसका क्या लेना है H C F minus one. अब उन्नीस और बीस का एच सी एफ क्या होता है, कोई कॉमन फैक्टर है ही नहीं है, इसमें क्या आएगा वन ही आएगा। अठारह की पावर वन माइनस वन मतलब कितना आएगा एच सी एफ सत्रह। एल सी एम निकालना है, एल एल सी एम ऑफ उन्नीस कॉमा ट्वेंटी, इसका एल सी एम माइनस वन कितना आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तीन सौ अस्सी, है ना, तो कितना आएगा अठारह की घात तीन सौ अस्सी माइनस वन, ये हमारा क्या हो जाएगा एल सी एम। क्लियर है। चलिए अगला ये सवाल देख लीजिए, ये भी बहुत अच्छे क्वेश्चन है। तेरह की घात ग्यारह उसकी पावर चवालीस माइनस वन, तेरह की घात ग्यारह छियासठ माइनस वन, एच सी एफ और एल सी एम। तो एच सी एफ क्या आना चाहिए, तेरह की घात एच सी एफ ऑफ क्या आना चाहिए, ग्यारह की पावर चवालीस कॉमा ग्यारह की पावर छियासठ माइनस वन, ये होना चाहिए आंसर, क्योंकि ऑड और इवन का तो केस ही नहीं है, माइनस लगा हुआ है। अब कम वाला जो होता है वो एच सी एफ होता है, ठीक है। तो तेरह की घात ग्यारह की पावर चवालीस माइनस वन, ये क्या हो जाएगा हमारा एच सी एफ, ठीक। हाईएस्ट ले लोगे तो क्या बन जाएगा एल सी एम, तो एल सी एम क्या आ जाएगा, ये वाला नंबर आ जाएगा, ठीक है। या तो फॉर्मूले से फाइंड कर लो या फिर डायरेक्ट फाइंड कर लो। अब यहाँ पर देखिए ये वाला जो केस है ये अच्छा है, एच सी एफ ऑफ ये क्या आएगा सत्रह की पावर, हमें एच सी एफ लेना है फोर्टी थ्री उसकी पावर फोर्टी सेवन कॉमा फोर्टी सेवन की पावर फोर्टी थ्री।
ये लेना है हमें, ये माइनस वन, ये हमारा क्या बनेगा एच, ठीक है। अब आप देख रहे हो फोर्टी थ्री की पावर फोर्टी सेवन है, फोर्टी सेवन की पावर फोर्टी थ्री, इसका एच सी एफ क्या आएगा? अब देखो ये भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है, ठीक है। कैसे हैं? अभाज्य संख्याएं हैं, इनका कोई प्राइम मतलब कोई फैक्टर नहीं होता इनका, कॉमन फैक्टर सिर्फ क्या होता है, वन होता है। मतलब क्या आना चाहिए, सत्रह की घात वन है ना, इनका एच सी एफ क्या आना चाहिए, वन माइनस वन, कितना जाएगा एच सी एफ, सोलह, ठीक है। आगे समझ में। और एलसीएम अगर निकालोगे आप तो क्या आना चाहिए, एलसीएम आना चाहिए हमारे पास सत्रह की घात LCM of forty three, forty seven, forty seven, forty three minus one. अब आप इसका एलसीएम अगर निकालोगे तो क्या आना चाहिए, प्राइम नंबर्स हैं दोनों, मतलब दोनों का मल्टीप्लाई ही आना चाहिए एलसीएम। तो ये आएगा फोर्टी थ्री की पावर फोर्टी सेवन और इंटू फोर्टी सेवन की पावर फोर्टी थ्री और माइनस वन, इतना इसका एलसीएम आएगा। क्लियर है आगे समझ में? ये लास्ट क्वेश्चन है, वही सवाल जो SSC में प्लस के फॉर्म में पूछा गया, यहाँ माइनस के फॉर्म में लिखा है, ठीक। तो बहुत आसान है, इसमें कुछ करना ही नहीं है। एचसीएफ कितना आएगा, चाहे ऑड हो चाहे इवन, एचसीएफ और एलसीएम में कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो एचसीएफ अगर लेना है तो तीन की घात तीन सौ तैंतीस कॉमा तीन की घात तीन सौ चौंतीस और ये माइनस वन, यही हमारा क्या होगा एचसीएफ। छोटा वाला नंबर क्या होता है, एचसीएफ होता है, तीन की घात तीन की घात तैंतीस, तीन सौ तैंतीस माइनस वन, ये हमारा एचसीएफ हो गया। तो ऑब्वियस सी बात है एलसीएम हमारा ये वाला हो जाएगा। क्लियर आ गया समझ में? ये मैंने आपको बिल्कुल डिटेल में बताया कि कैसे चीज़ें जनरेट होती हैं और कैसे अप्लाई होती हैं और किस तरह से सवालों में पूछी जाती हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, पर फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। So thanks for watching, for more update please like share and subscribe.